हालो स्टूडेंट्स कैसे हो आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे स्टूडेंट्स आज करने वाले हम टर्म सिंबल्स क्या होते हैं मैंने आपको माइक्रो स्टेट पढ़ा दिया था जिन स्टूडेंट्स ने वो वीडियो नहीं देखिए जो उसको जाके जुरूर चेक कर बुक्रेंट्स का नभी आखिए जहल स्टूडेंट्स करें थे अपको इस्ट कहें वीडियोच होते हैं अगर विडियो आछी लगते तो इस वीडियोख सुरूरू स्ब्सक्राइब ऑछ कर साथ देखो यहां पर जो वेलनोन इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन होती है वह कौनसी होंगे आपकी तीन तरह की होती है एक होती है आपकी स्सक्प्लिंग एक होती है आपकी स्सक्प्लिंग एक होती है आपकी जेजे कप्लिंग एक इन दोनों से मिलके बनती है आपकी LS कप्लिंग अब SS कप्लिंग से हमें क्या मिलता है बड़ा S ठीक है और यहाँ पे LL कप्लिंग है ठीक है यहाँ पे आपकी LL कप्लिंग है यहाँ पे आपकी LS कप्लिंग है SS कप्लिंग से हमें S मिलता है LL coupling से हमें एक बड़ा L मिलता है और LS की coupling से हमें क्या मिलेगा J ठीक है अभी देखो S कैसे निकलता है L कैसे निकलता है और J कैसे निकलता है यह हम सारा इस वुडियो में हम सीखेंगे समझ में आ गया तो सबसे पहले हम सीखते हैं SS coupling तो देखो SS coupling क्या होते है मैं आपको समझा देती हूँ यह तो देखो इसको मैं आपको example से समझाती हूँ कि कैसे करना है आपको for example मैं आपको example देती हूँ P3 की ठीक है अब P3 को हमें क्या करना पड़ेगा हमें इसके orbitals लेने पड़ेंगे थीक है इसके होते हैं तीन अब यहांपे देखो electrons कितने फिल करने हैं अब यहांपे 3 फिल करने हैं हमें यहांपे फिल करते हैं अब यह देखो यह क्या है आपकी S1 यह क्या है आपकी S2 और यह क्या है आपकी S3 अब यह जो बड़ा S है यह निकलता कैसे है यह निकलेगा आपके जो यह आपकी spins होती है उनको क्या करना पड़ता है आपको सब को add ठीक है, आपको सब spins को क्या करना पड़ेगा, add करना पड़ेगा, तब आपका निकलता है बड़ा S, समझ में आगी, अब यहाँ पर क्या है, आपकी S1 है, यह S2 है, यह S3 है, आप देखों, यह spin जो होती है, इसकी जो value होगी, half होती है, और इस spin की value भी half है, इस spin की value की भी इसे दे दो, अगर मैं electron fill ऐसे कर दो, 1, 2, 3, 4, यहां पर suppose P4 है, तो electron इस तरीकी से fill होंगे, तो इसकी जो spin होगी, ठीक है, यह जो आपका है, इसकी spin होगी half, और यह जो ultra है, इसकी spin होगी minus half, ठीक है, इसमें क्या है, इसकी half है, और इसकी minus half है, तो आपका जो resultant निकल के आ आता है, आपका 0, और इसका half है, इसका half है, तो आपका jो S आता है, इस तरीके में, वह क्या होगी, क्या आता है, क्योंकि इसकी स्पिन होगी होगी, तो इसकी spin होगी, कितनी आती है, पीफोर के case में, अगर P3 के case में ह Scr diet Ngos directly, तो यहां पर क्या सिंगल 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 मैंने फिल किया है तो इसकी हाफ है स्पीन इसकी हाफ इसकी हाफ तो अगर मैं इनको एस निकानना है तो मैं क्या करूंगी जब मैंने इनको एड किया तो क्या होगा हाफ प्लस हाफ, प्लस हाफ, कितना हो गया, 3 by 2, तो इसकी जो spin निकल के आती है, P3 की, वो कितनी आएगी, 3 by 2, इतनी बार समझ में आई, और मैं आपको example देती हूँ, अगर मैं यहाँ पे example हूँ, D4 के, तो इसमें क्या है, आपको fill करने पढ़ेंगे electrons, यहाँ पे क्या होते हैं, 5 इसके orbitals, 1, 2, 3, 4, 5, इसमें आपको D4 मतलब यहाँ पे 4 electron फिल करने हैं, तो 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो आपको इसकी spin निकाननी है, तो यहाँ पे आपको add करना पड़ेगा, यह कितना है, आपका S1, S2, S3, S4 और S5, ठीक है, यहाँ पे S1 आएगा, S2 आएगा, S3, S4 और S5, आपके EK के electron मैंने फिल कर दिया है, तो इसकी spin क्या होगी, आपकी half, इसकी भी half होगी, इसकी भी half होगी, तो इसमें हम क्या कर देंगे, half, plus half, plus half, plus half, कितना हो गया यह, 4 by 2, ठीक है, कैंसल करके कितना आगया, आपको 2, यहाँ पे इसकी spin निकल के आती है, वो कितनी आएग आपकी 2, ठीक है, यह हम step by step सिखेंगे, term simple हम कैसे निकाल, तो यहाँ पे मैंने आपको S निकालना सिखा दिया है, एक और example हम यहाँ पे ले लेते है, P1, D1 की, अगर आपके इस type से आजाए, तो यहाँ पे आपको कैसे करना है, जो को P के लिए आपको orbital अलग से लिखने इसके आपको total spin निकालने, तो total spin कैसे निकालेंगे आप, तो आपको S निकालना है, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो electrons नहीं है, तो हम यहाँ पे counter नहीं करना है, आपके electrons इसमें है और सिर्फ इसमें है, जिक है, तो इसकी spin कितनी होगे आपकी half, तो 2 ही है ना, तो S1 ब्स कर देंगे मितलब 2 स्पीन है आपके पास तो हाफ प्लस हाफ कितना ओगया उपका 2 by 2 sorry 1 by 2 ठीक है और यहाँ पर 1 by 2 तो इसके सब्सक्राइब तो इसके कैंचेल होगे आपका इसे आपको करने होते हैं एक ऐड़ पर ले लेते हैं यहां पे D7 की ताकि आपको मैं अच्छे सिखा सोकूं कि हम टोटल स्पिन कैसे निकालते हैं फिर हम चलेंगे L पे देखो जो D7 की एग्जाम्पल है आपकी इसमें भी आपको क्या करने हैं लॉब्स लेने हैं सब्सक्राइब लेने हैं 123455 लेले इलेक्ट्रों कितने फिल करने हैं आपको 71234567 ठीक है यहां पर फाइल की सिंगली सिंगली पर उसके बाद जो आपके इलेक्ट्रों बची हैं वह वापिस भर दो गया ठीक है अभी देखो यहां पर टोटल स्पिन निकानने के लिए आपक कि लिए serves हाओ अगी सेकंड जो ऊल्टा स्ल रहा है कि लिए एक पहले एलेक्ट्रोंह ऐसे बहा हुआ तो इसका हाफ है और इस वाले का कितना हो गया थ्यार्व हाफ और माइनस हाफ क्या होगे जो इन दोनों को एड करेंगे तो रिजल्टन क्या निकल क्या आता है आपका जीरो इसका क्या आएगा जीरो और इसका भी आपका क्या आएगा जीरो यह भी जिरो आगे यह भी जिरो आगे लेकिन इस केसिस में आपका जीरो नहीं हुआ इसके शे Michal भाइड इसकी नोनों को जब अड़ करेंगे हम फिर क्रमत्रट क्वरी अब्स हीआट-बशास यह बचता है हम यह अब यहां पर है सिर्फ इंक कारण निकलेंगी तो कितना हो गया half प्लस हाफ प्लस हाफ तो कितना हो गया 3 by 2 तो इसकी जो टोटल स्पिन निकल के आते है वो आएगी 3 by 2 समझ में आगे यह हमने निकालना सीख लिए ऐसा स्कप्लिंग अगर हम यहां पर केस ले क्रोमियम का तो क्रोमियम की केस में क्या होता है यहां पर क्रोमियम है ठीक है इसका होता है 24 होता है तॉल इसकी जब उलेक्ट्रोनिक कॉन्टिरेशन लिखते हैं तो क्या होगा 4S1-3D-5 फाइव यह चीज होती है अब यहां पर यहां को टोटल स्पिन इसके निकान है तो एस में कितने हैं यहां पर देगो यहां पर S है और यहाँ पी किया है आपके दि के लिए हम एक और भीटर लिगते हैं टीके लिए समझमे आई किसे लिए यूद्गी फार्ट कर देंगे यहाँ ट्रोण सब्सक्राइब समझ में आगे ऐसे करना होता यहां पर आपको टोटल स्पिन निकाननी है तो टोटल स्पिन कैसे निकालेंगे इसके लिए हाफ और हाफ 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 इसके लिए हाफ करेंगे यहां पर भी हाफ इसका भी हाफ और इसका भी हाफ तो जब इसको एड करेंगे तो कितना हो आपके fully filled electronic configuration आ जाती है for example जैसे यहां पर है s2 s2 के case में for example यहां पर s के case में हम और्बिटर लेते हैं अगर यहां पर fully filled electrons है तो उसके लिए जो आपके total spin निकल के आती है वो क्या आएगी यहां पर total electrons आपके कितने आ सकते हैं ठीक है तो होगे आपका fully filled ऐसे आपका d10 के case में ऐसे आपका f14 के case में अब देखो इनके case में जो आपके total spin निकल के आती है वो क्या आएगी इन सब के case में वह आप total spin आपके सब्सक्राइब के आती है सब्सक्राइब हमेशा ध्यान में रखना कि आपकी फूली फिल्ट एलेक्ट्रोनिक configuration अगर आपके आजाए जैसे एस टूपी 6D10 और 14 तो उसके लिए जो आपके इसको ध्यान से समझना है आपको देखो अभी देखो यहां पर आगर आपको निकाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा ml1 plus ml2 plus ml3 plus ml4 plus ml5 up to some ठीक है इनको आपको क्या करना पड़ता है एड करना पड़ता है तो आपका L निकल के आता है इतने बार समझ में आगए बट आपको यह कैसे निकाने यह वह मैं आपको सिखाते हो देखो सबसे पहले जो आपका इसनों समझना इसके जो मय होते हैं वो यह होते हैं चीज होती है यह और इस पर के समझना वेनी की बीच वाला है दियान में रखना यहीं बीचवाला आपका क्या होगा 0 अगर हम इस साइड आते हैं यह 0 की वाला यहाँ पर 더 वाले में-1 हो गया अगर हम द का केस में प्या लेते हैं five 1, 2, 3, 4, 5 है ना तो यहाँ पर जो बीच वाला होता है वो हमेशा 0 होता है आपका अगर इसके case में देखें तो प्लस 1 और यहाँ पर आगे आएंगे तो यह कितना हो गया प्लस 2 अगर इदर जाएंगे तो यह कितना हो गया minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 up to 0 ठीक है ऐसी है आपका SPD और यहाँ पर अगर F का case ले तो यहाँ पर 7 होते हैं इसके orbitals 1 2 3 4 5 6 7 ठीक है इस तरीके की होते हैं बीच वाला आपको क्या ले नहीं यह बीच वाला आपका यह 0 हो गया इसके case में लुट भीचे में प्लेसट्य इसके case में प्लेटरिह इतनी बात समझ में आ गई और यह जो होता है आपका 1-2 और minus 3 इस तरीके का होता है इतनी बात वेली होती है वह क्या होती है देखो यह टादू देखो जो आपका L यह वैल्टी होती है और क्या होगी 0 के लिए 1 के लिए 2 के लिए 3 के लिए 4 के लिए 5 के लिए अगर आपका 0 वैल्टी आती है L की तो इसका जो sta legisl지가 होता है हो क्या होगा S यहां पे अगर 1 वैल्यव को आयुऔ टीक है इस तरीके से चलता है अगर siy only 0 बटी लोगे बन आ जाई तो फिर है डी लोगे zwischen 1 फॉर जाई जी लोगे 5 वाजाई दो सिख्वाधे आपको सिखाया है हम इस विर अप्लाई करते हैं कि भी यहाप कीसिस मैंने लिखी हैं इन भी हम अप्लाई करना सीखते हैं कि मैं आपको कैसे सिखाना चाहती हैं तो देखो जीरो था वन था यहां पर टू एस पी डी और ठीक है यह चीज थी अब अगर हम यहां पर पीटू ले ठीक है पीटू के केस में हम वही तीन और बिटल्स लेंगे यहां पर ठीक है पीटू के केस में हम क्या लेंगे यहां पर तीन और बिटल्स इसमें क्या होगा आपको 2 electrons fill करने हैं तो हमने क्या किया 2 electrons यहाँ पर fill कर दी ठीक है अभी मैंने क्या बोला है यह जो बीच वाला होता है इसके लिए आपको 0 लेनी है value इसके लिए plus 1 और इसके लिए आपको लेनी है minus 1 तो आपको जो बड़ा L है वो कैसे निकलता है यह जो ब इसके साथ है यहाँ पर लिखा मैंने ml समझ में आई यह जो 1 है आपको इस दोनों के क्या करना है इं दोनों को स preachy enqu ngay तो सिल यहां पर कितना लेंगे two interessant और फितना उन्हीं थाली तो नहीं लेंगे ml1 plus ml two इसके लिए ध् perfect मन्रेम इसके साथ पन्टिप्लाई की बनकितना होगा 301 कितना हो इसके लिए निकल के आई हो कितनी आए गए आपकी फ्लेस जो कितना होता है 1 और अगर आपकी L की value 1 आ जाए तो उसके लिए जो symbol use होता है वो क्या होगा P ठीक है क्या होता है आपको symbol use P समझ में आगे अब हम बात करते हैं D4 की देखो D4 की case में क्या करना है आपको वहीं है आपको orbitals लेने हैं 12345 यहाँ पर आपको 4 electrons फिल करने हैं 1 2 3 4 फिल किये अब जो बीच वाला है इसकी value आपकी 0 यहाँ पर plus 1 यहाँ पर plus 2 यहाँ पर minus 1 यहाँ पर minus 2 है ना अगर आपको L निकान है तो उसके लिए हम क्या करते हैं वहीं यह चीज में M1 M2 4 इसकी टो चार टक है न हिए चार इलेक्टरों सात हरु लिखना मल फूर ठीक है अभी आप क्या करोगे देखों यह जो तु है इस 2 को इस 1 electronics के साथ मंटिप्लाइ करो इस में वहें तो यह जो वहाँ इस one के साथ आपको क्या करना है and multiply करना है 2 into 1 कितना हो गया आपका 1 चीक है अभी देखो यहां पर जो सिंगल electron है जो electron इसकी value कितनी है आपकी 1 क्योंकि single single electron है अगर electron मैं यहां पर double fill कर दूं तो इसकी value कितनी हो जाएगे मतलब 2 electrons है इसमें समझ में आ रहे ही ना अगर et क्यों इसकी इसकी सब मंटिपLy करोगे 2 को इसकी सब मंटिप्लाई किया तो कितनाा आएगा आपका 2 यहां पर आफे आगे आपका 2 ब्न को बंटिप्लाई करोगे तो 1 को 1-1 से मंटिप्लाई करोगे तो उसके लिए जो symbol use होता है वो क्या होगा आपका डी ठीक है क्या होता है आपका इसके लिए symbol इतनी बाद समझ में आगे यह भी मैंने करा दिया यह करवा दिया अम आपको यह करवा दिते हूं यह आप 123456 और 7 ठीक है अभी देखो यहाँ पर electron की कितने है d1 में 1 है और f में electron कितने है यहाँ पर 1 है तो यहाँ पर मैंने फिल किया यहाँ पर आपको वही चीज़ करनी है कि आपका जो center वाला इसकी value 0 होती है इसकी value plus 1 और इसकी value plus 2 यहाँ पर minus 1 यहाँ पर minus 2 लिख लिया अब इस यह चीज़ आएगी अभी आपको क्या करना है जो आपका total L निकलेगा देखो किस के लिए निकलेगा आपके सिर्फ यह जो इलेक्ट्रों है इसमें है और यहाँ पर यह आपका डी वाला केस है और आपके और बिटल में सरी यह जो electron आपका एक है वह इसमें है ठीक है आप क होता तो उसके लिए भी आपके सेम यहीं चीज़ लगती चाहिए आपका डी ऐए अलग अलग और औा सौल चीज़ लगेगी प्लस ही होगा ठीक है अब इसमें अगर बात करें यहां पे श्री एक है यहां पर इसके वल्यों कितनी है दो है तो आप दो को वह एक से मंटिप् किया कितना आया तू यहां पर कितना आगया तू तो यहां पर तो कुछ है नहीं तो यहां पर हम नहीं करेंगे अब फिर से आपको क्या लेना यहां पर प्लस आप फिर एफ पे चलो तो एफ में कितने एलेक्ट्रों ना वन है बट इसकी वैलू कितने आपर थी है तो 3 को आप elson करोंगे वन से तो किउतने हैं अपका थृ तो कि वैलिए वो इतने आइगी आपके 5 अगर कैने। मैंनि मैंने क्या पताए है तो इस सिंबल होता है हम कौन सा है यूश करते हैं यहाँ पे हैना थो यहाँ पे हैडां इसका सिंबल आग्या अब यहाँ पे यह िया फील से करना अब इस सब को हम इंक्जामपल से समझ लेते हैं तो यहाँ पर मैंने चार इसल की लिए हम टर्फशिंबल निकांन सिखेंगे यह possibility क्या होता है 2 s plus 1 devient एल और जंपिंस जिखाते हैं यहां पर मैंने आपको एल च hatırक्ण सिखाए और यहां पर में ने आपको स्पिन निंप भी प्हल 네 अफिप लिए स्पीन में हो टीरी मैंने आपको पिछली विदियो में बता दिया था कि ठीक है और यहाँ पर हमने L भी निकारना सतहा है बस J हम आगे निकारना सिखेंगे यहाँ पर देखोँ आपको ऐसे निकारना आता है तो आपको यह जो ठाउन है आम आप आदा से निकाल सकते हों Aleman ने आपको निकारना सिखाई दिया है अब हम सिखेंगे क्रॉमियम के लिए कि हम टर्म सिंबल कैसे लिख सकते हैं तो अभी देखो कैसे लिखेंगे क्रॉमियम के लिए हम इसका लेंगे क्रॉमियम का जो एलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन होता है वो क्या होगा 3D5 यह होता है इसका electronic configuration है ना तो इसके लिए देखो जो यह डी है इसके लिए जो orbitals आप आपे हैं यह मैंने 5 लिग दिया और एसके लिए जो और बिटल आएंगे वह एक आएगा ठीक है और यहां पर इसके लिए 5 है यहां पर हम फिल कर देंगे 5 कर दिया और इसके केस में इलेक्रॉंस कितने है एक है ठीक है इतनी बार समझ में आगी अगर आपको एस निकानना है तो आप क्या करेंगे इंस अब को जो आपके जो spins है in spin कこ आप क्या कर देंगे Ers neo करेंगे एड करेंगे और एस ऐस तू करेंगे ये ए कौत दिखुरी जो आपका फिर्स्ट ईलेक्ट्रॉन है यहां पे मैं खाना इसके इस कितनी हाफ हाफ और हाफ हाफ और हाफ और हाफ इप तो अभी को आप क्या कर दोगे यहां पर कितनी है आपकी 5 तो हम 1 by 2 1 by 2 1 by 2 1 by 2 1 2 3 4 5 यह D के लिए हो गया और S के केस में आपका 1 by 2 आ गया यहां पर तो कितना हो गया 1 2 3 4 5 6 तो आपका कितना हो गया 6 by 2 यह के चैंसल होके कितना आजाएगा आपका 3 यहांनी जो आपकी S की value है जो आपकी S की value आई है वो कितनी आई है यहां पर 3 इतनी बार समझ में आगे यहां पर मैंने आपको S तो निकालना सिखा दिया है यहां पर मैं हटा रहे हुआ है तो देखो दरहां से लिख लेते हैं जो आपका D orbitals होते हैं ठीक है और एसे होटा है इसमें हम एलेक्ट्रों कर देंगे है और इसमें फिल किया और इसके लिए हमने मैंने क्या बोला है zero लिखो गया आप बेच वाली के लिए यहां पे यहां पर प्लस ब्लस फ्ली प्लस फिर यहां पर माइन्ञस टू हुद्व के स्कत्रेज कंद लिसकतै . यहां कि यहां कि आ वह कि देखो यहां कि अधने हैं यहां परons फिल्द को एक क्लाए करना जब 2 को आप 1 से मंटिप्लाई करोगे तो कितना आएगा 2? 1 से 1 को मंटिप्लाई करोगे तो कितना आएगा 1? 0 को 1 से करोगे तो 0 प्लस 0, ठीक है? सब के बीच में आपका 0 ही आएगा, सब के बीच में आपका प्लस ही आएगा, 0 को मंटिप्लाई किया 1 से तो कितना आगे आप आपका 0, minus 1 को multiply किया 1 से, तो कितना आगया आपका, minus 1, ठीक है, minus 1 minus 2 को multiply किया आपका, इसके साथ, तो कितना आगया आपका, minus 2, समझ में आगी 0 को 1 से multiply किया, तो आपका आगया 0, इतनी बात clear है, यहाँ पर देखो, minus 1 से यह cancel, 0, plus 2 से minus 2 cancel हो गया, तो L की value कितनी आगया आपकी 0, ठीक है, अगर आपकी 0 आजए, तो symbol आपका क्या use करना है, यहाँ पर S, यही मैंने आपको सिखाया हुआ है, तो आपका जो L की, जो आपकी L में symbol आए, वो कितना आए, S, यहाँ पे इसके लिए जो term symbol निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा देखो इसके लिए जो term symbol निकल के आएगा आपको निकाना है 2s प्लस 1 l और j j मैंने अभी आपको नहीं सिखाया है तो आप j को हटा दीजी तो इसके लिए 2s प्लस 1 इसको हम solve करेंगे जब इसको हम solve करेंगे तो यहाँ पे जब 3 पूट किया प्लस 1 तो यह कितना आ गया है आपके 6 प्लस 1 इसके value कितना आगी 7 और l कितना है आपका यहाँ पर s तो यह निकल के आगए इसके term symbol हम नहीं सिखाया तो यह अगे सिखेंगे तो इसके लिए भी a7s तरीके से आपको निकानी होती है अब यह जो complexes जो यहाँ पर मैंने लिखे हैं वो आपको करवा दीती हूँ तो अब हम solve करते हैं second example तो देखो, यहाँ पर कैसे करना है आपको Fe Cl6-3 ठीक है, जो Fe की electronic configuration क्या होती है, 3D6 4S2 ठीक है, यह होती है आपकी Fe की electronic configuration जब इसका आप oxidation state निकालोगे तो इसके लिए कितना आएगा आपका X ठीक है, इसका Fe का तो आपको find ही करना है और इस पर minus 1 charge होता है तो minus 1 into 6 कितना आएगा minus 6 और equals तो कितना लिखोगे यहाँ पर minus 3 और X यहाँ पर निकालो जब इसकी value तो minus 3 और यहाँ पर जाके यह क्या हो जाएगा आपका plus 6 और S की value क्या हो जाएगा आपकी plus 3 ठीक है, यह होती है इसकी value इतनी माद समझ में आ गई तो यहाँ पर जो आपका Fe plus 3 कितना आएगा मतलब यहाँ पर आपको 3 electrons यहाँ से निकालनी है तो इसके लिए कितना आएगा आपका 3D5 ठीक है, 3D5 आगया अभी यहाँ पर क्या है, आपके d orbitals आएगे तो d orbitals यहाँ पर लिखोगे आप d5, 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पर electrons कितने हैं आपके 5 तो यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर fill कर दिया अब यहाँ पर क्या निकालनी है आपको term, symbol इसके लिए निकालना है तो सबसे पहले हम spin value निकालते हैं इसके तो total आपका s निकालने के लिए इसका spin कितना आएगा half, half, half और half और half तो कितना आगे आपका 5 by 2 ठीक है, यही आएगा इसके लिए half है, half, half और half और half कितना आगे आपका 5 by 2, 3 निकल के आगे आपके s की value जिमात clear है, उसके बाद हम निकालेंगे इसके लिए l की value तो आप l की value कैसे निकालोगे इसके लिए मैंने बोला आपका लेगो लोगे 0 यहाँ पे plus 1, यहाँ पे प्लस 2, यहाँ पे minus 1 और यहाँ पे minus 2, हाँ अभी आप क्या करोगे l के लिए, आप क्या करोगे 2 को multiply करोगे 1 से, तो कितनी value आएगे आपकी 2 1 को 1 से multiply करोगे तो 1 0 को 1 से करोगे तो 0 minus 1 को 1 से करोगे तो minus 1, minus 2 को 1 से करोगे तो minus 2, यहीं आएगा टू प्लस 2 से माइनस 2 कैंसल प्लस वन से माइनस 1 कैंसल ल की फैल कितने आगई आपकी जिरु अगर आपकी ल की फैल जिरु आ जाती है तो उसके डिश्म ने किया लेते हैं इसकी जो सिंबल होता है वो ऐस क्या करते हैं हम यहां पे आपके त्यां पर टॉ-प्लस 1 ल जी तो और भी आमने नहीं निकालना सिखा जो L है उसके L की जगा पर क्या आएगा आपका S लेकिन आपको 2S प्लस 1 निकालना है तो 2S 1 प्लस कैसे निकालोगे जो आपका 2S प्लस 1 है आप इसमें जब फिल करोगे जो S की वैलो मेरी कितनी आई है 5 प्लस 1 इसको लिए 2 इंटो 5 बाय 2 प्लस 1 यहां से एग तो इसकी वैलोगे आगी है आपकी 6 है ना तो यानि जो आपका 2S प्लस 1 उसकी वैलिएपकी कितनी आई है 6 दो आपका TUM सिम्ब निकल के आएगा वो कितना आएगा 6 यहां पर कितना आगया 6S तो इसके लिए जो आपकी टर्म सिम्बल निकल के आई है वो क्या आएगी 6S 6S यह आईगी आपकी टर्म सिम्बल ठीक है अब यह निकाना सेख लेते हैं यह मैं आपको दे रहे हूं कुद को करने के लिए इसलिए इसलिए मैं करवार हुए वैसे आप यह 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 रहे हैं इसलिए हम करते हैं यहां पर देखते थर्ड एक्जाम्पल इसलिए पकर से वही करेंगे 2S1 प्लस L और J ठीक है, J भी हम नहीं सिखा आगे सिखेंगे तो अभी देखो, जो एक्जाम्पल है FE CN6 और माइनस 4 जो FE है, इसके लिए electronic configuration कितनी आती है 3D6 प्लस 3D6 4S2 यही आती है, जब इसका oxidation state निकालोगी तो FE के लिए X और इसके चार्ज कितना होता है साइनाइड पर माइनस 1 माइनस 1 इंटो 6, माइनस 6 is equal to माइनस 4 माइनस 4, तो X के लिए कितना आगे माइनस 4 प्लस 6 और X की वैली कितनी आगे, आपकी प्लस 2, ठीक है, यह आती है अब आप क्या करोगे, यहाँ प्लस प्लस 2 करोगे, तो कितना आए आपका 3D6, यह जीज़ आती है, है ना, अब हम क्या करेंगे, आप डि और बिटल्स लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, तो यहाँ पर 6 एलेक्ट्रोन आपको यहाँ पर क्या करने है, सोरी 6 एलेक्ट्रोन आपको कैसी फिल करने है, वो देखो आपने क्या किया, यह ओर्बिटल्स लिखें, 1, 2, 3, 4, यहाँ पर 5, अभी आप ध्यान से देखना, यह जो आपके स्ट्रोंग लिखेंट होता है, तो आपको इलेक्ट्रोन कैसी करने होते हैं, तो आपको यह ओर्बिटल्स लीखेंगे, यहाँ एप करने हैं, यहाँ कितना होगा, पहले इसको फुली फ़िल केहा फिर फिर इसको कि इस को यहां पर कितने होगे फिल को स्कंदाया आगी को इसके लिए अनी को मैं ने बताया हुआ है ठिके यहां पर दुप सबकर्ण यह Yang बहुत थो यहाँ पर एसे बरते हो इसकी बेलेक्ट्रोन होती है आपके ऐसे हाफ जा बिटा बरती है इसके लिए माइनस होती है तो तो आपने किया बराब one, ऐसे यहाँ पर इसकी वेल हो कितने अगी be one, इसके-वन देन्स किस्पन कितने आगी आगी आपकी S1 जो आयाए है आपका 0 इसके case में wholly 0 आएगा डान चघ्ượर्छ तोटल स्पीन निकल के आएगा s1ионbooks A2 chat ब्लस एस थी ठीक है इसके लिए भी जिरो इसके लिए भी 0 और इसके लिए भी 0 आएगा तो टोटल जो spin आपकी निकल के आती है वो 0 आती है ठीक है जो टोटल spin आपकी निकल के आएगी वो क्या आएगी इसके case में 0 ठीक है डाट मिंस आपकी जो S की value है sorry जो S की value होगा आपकी कितनी आई है S is equal to 0 ठीक है अब आपका term symbol होता है 2s plus 1 यह निकलवा देती हूं पहले आपका 2s plus 1 होता है यहां पे आप S की value कितनी रखोगे 0 जो आप इसकी value 0 रखे को 0 into 2 कितना होंगे 0 यहां पे इसकी value कितनी आगी spin multiplicity की 1 आई है अब हम निकालना सिखेंगे L की value तो L की value देखो कैसे निकालनी है आपको 0 plus 1 plus 2 minus 1 और minus 2 है यह चीज है अगर आप n निकालोगे तो ध्यान से सुनों यह देखो 2 है 2 को 2 से यहां पर कितने लेक्ट्रों से दो यहां पर 2 को 2 से multiply करोगे तो 4 1 को 2 से करोगे तो 2 0 को 2 से करोगे तो आप कितना आ गया जिरो यहां पर 4 प्छू कितना हो गया 6 है ना ऐल की value कितनी आई है आपकी 6 अगर आपकी value-6 होती है तो इस पोले से लिए ले वाले केस लिए के लिया है समझ में यह आए पर जो पोर्थ हाए यह आपको करना है अब हम सीख लेते हैं कि हम ls coupling से जे कैसे निकालते हैं तो देखिए अब हम सीखेंगे ls coupling से हमें क्या मिलता है जे जो आपका term symbol होता है 2s plus 1 2s plus 1 और lj तेखें अब देखो यह जो जे है ना यह होता है आपका जे यूसफुल यह जे यूसफुल होता है आपका यहां पर हम 3 चीज़े सिखेंगे देखो सबसे पहले हम यहां पर सिखेंगे जे पॉसिबल निकालना जे पॉसिबल निकालना सिखेंगे फिर सिखेंगे हम जे वैलेड निकालना फिर सिखेंगे हम जे यूसफुल निकालना ठीक है step by step चलें ताकि मैं आपको अच्छी से समझा सको सबसे पहले हम सीखते हैं जे पॉसिबल निकालना ठीक है तो जे पॉसिबल कैसे निकालते हैं तो ध्यान से समझना इसको यह इंपॉर्टन है सबसे देखो जब हम जे पॉसिबल निकालते हैं तो इसकी वैल्यू आपके निकल के कैसे आ जेने हैं ठीक है अडर कर दोगे तो आप कहा तक जाओगे अभी आपके पिताती हुं भी मैं लूँ यहाँ पर P2 की अगर यहाँ पर मैं P2 की एक्जामपल लूँ तो P2 की केस में क्या हो गए आपर हम सबसे पहले रबिटल लिखेंगे इसके यहाँ पर दो इलेक्ट्रों यहाँ तो दोनों मैंने आपर फिल्ड कर दी ठीक है अब हम सीधा निकालना सेख सकते हैं इसमें दिखो जो एस की वैली कितनी हैं हाफ और हाफ कितना हो गया आपर हाफ और हाफ राफ बन ठीक है तो एस की निकल गई संबगा आजए तो मैं आपको सीधा ही निकाल रहें स्टैप्स नहीं लिख रही पर ल की वैली कितनी आगी मैं कितनी आजई समझ में आगी इतुन बार तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हैं यहाँ पर यहां पर क्या करोगे बड़ स्थ क्या हो गया अपका two और one minus one कितना होगे आपका zero ठीके तो ऐपको माइनस करना है two one zero समझ लिए तो से ब्रजिरीरो तक जाने के लिए आपका two one zero तो यह आएगी आपकी यह usefully ऐसे जो जे पॉसि Vegeta है वो आए गे आपके यह हमने निकारना सीख लिया, J possible हम कैसे निकालते हैं, यह हमने निकारना सीख लिया, अभी मैं आपको एक example और करवा देती हूं, F3 की, देखो, F3 को भी आप ज्यान से समझना, सेम ऐसे ही है, बट निकारना कैसे आपको, ठीक है, इसके लिए देखो, जो आपका P2 मैंने आप आपको करवाया था अभी, उसके case में आपके, जो J possible है, वो 3 आती है, 2, 1, 0, यह चीज़ आगे, अभी हम F3 की case में सीख लिए थे हैं, कि हम कैसे निकाले लिए, देखो F3 का case है जो, इसके case में आपको वही orbitals रिखने है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, है ना, यह चीज़ होती है, तो आपको electron यहाँ पे fill करने है, fill कर दिए, आपको क्या करना है, इसकी value, 1, यहाँ पे half, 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 कितना होगे, 3 by 2, ठीक है, इसकी कितनी value आगे, आपकी 3 by 2, उसके बाद को कहने कानी, L की value, तो L की value क्या आएगी आपकी, यहाँ पे 0, यहाँ पे plus 1, यहाँ पे plus 2, यहाँ पे minus 1, minus 2, minus 3, sorry, हाँ, 1, 2, 3, 4, यहाँ पे आएगा, sorry, 0 यहाँ पे आएगा, उसके बाद plus 1 यहाँ पे, plus 2 यहाँ पे, plus 3 यहाँ पे, उसके बाद यह 0 आगया, यह 0 आए होता है आपका उसके बाद देखो द्यांस समझना इसको जब आप मंटिप्लाई करोगे 3 को वान से तो कितना आएगा तो कितना आएगा आपका टू ठीक है बाकी तो है नहीं लेक्ट्रों से तो जब हम इसको एड करेंगे 3 एक प्लस 2 फ्लस 1 कितना होगेिखे एकनी इस ठीक है कितना याख यहाँ पर six आई जब दोनों को क्या करेंगे जब 2 है है ना आपको जाना का है यहां तक 6-3 by 2 यह जीज़ आपको लेनी है अभी देखो यह कितना हो गए आपका 12 12 5 प्लस 3 कितना हो गया 15 by 2 से आपको जाना है कितना हो गया 12 माइनस 3 9 by 2 तक ठीक है 15 by 2 से 9 by 2 तक जाना है अब आप एक माइनस करते चलो जब तक 9 by 2 तक नहीं बहुंच जाती है आप 5 by 2 कितना आएगा 13 by 2 ठीक है 11 by 2 और 9 by 2 यह चीज़ आएगी ना क्योंकि देखो करते हैं तो 15 by 2 आता है माइनस करते हो 9 by 2 आएगा अब एल प्लस से माइनस तक जाना है आपको तो आपको नहीं तक रूख जाना जो यह क्या है आपकी यह पॉसिबल की निकान नहीं मैंने आपको सिखा दी है ठीक है अब अब हम सीखते हैं कि हम जे वैलेड कैसे निकाल सकते हैं तो आपको जो जो आप जो आपको इसे निकालने आपको यह पॉसिबल कैसे निकालते हैं और दोनों फॉर्मिलेस की कंडिशन भी लिखिया कि कब आपको कौन सा यूज करना है लेकिन मैं आपको एक्जांपल करवाऊंगे एक्जांपल के बीच में सीखेंगी कि इन दोनों फॉर्मिलेस को में से आपको कौन सा यूज करना है किस वक्त आपको लेना होता है ठीक है यहां पर दो एक्जाम्पल है मैं आपको solve करवाऊंगी दोनों से ही आपका यह जो टॉपिया clear हो जाएगा ठीक है यहां पर हम D5 को सबसे पहले solve करते हैं देखो D5 के case में आपको क्या करना है वही और्बिटल्स लेने हैं 1 2 3 4 5 यहां पर इलेक्ट्रोंड आपको profile करने हैं एलेक्ट्रों करने की बाद आपको सबसे पहले ऐस क्이 मैंने काननी है सकी यहांफ हाफ यृफ कितने आएगी रखी यहां पर 0 प्लस 1 फ्लस 2 माइनस 1 माइनस 2 अब देख ठरीश्य मोन को ऑन से करोगे तो कितना के वान 0 को मं से करोगे तो यहां से चाहिए यहां से निकालेंगे तो ज分享 वहूं प्लस S से जाएंगे हम L माइनस S तक ठीक है यह के निकाल रहे हैं हम J पॉसिबल जे पॉसिबल अब यहाँ पे देखो L प्लस S यहाँ पे L कितना है आपका 0 और यह कितना है आपका S 5 by 2 है ना यहाँ पे 5 by 2 और यहाँ पे आपका जब जाओगे आगे यहाँ पे 0 और माइनस 5 by 2 मतलब आपको 5 by 2 से माइनस 5 by 2 तक जाना है तो आप क्या करोगे यहाँ पे 5 by 2 से आपको जाना है यह चीज़ आती है आपकी 5 by 2 में से 1- करोगे तो 3 by 2 3 by 2 में से फिर 1-1 by 2 फिर minus 1 by 2 फिर minus 3 by 2 minus 5 by 2 ठीक है आपको क्या करना है plus 5 by 2 से minus 5 by 2 तक जाना है तो आप इस तरी के से जाएंगे अभी देखो टर्म सिंबल होती है जो आपका सिंबल होता है 2s plus 1 आप इलों यह टो टों लिए होगी भिवेवान इसे साव और 1 यहां पर आपको 1 इसा। बड़ेल होता है यह सारी में 123456 अब यहां पर एस तो नहीं है ना जे की वेली है यहाँ शर्पेक्यमिक्टी है in को लिखनी होते हैं तो इसलिए में आपको पॉसिभलाना सिखाया वेले निकानना सिखाऊंगी की कैसे अम यूज कर सकते हैं यहां पर समझ में यहां इन में से आपको आना एक पूट करने के लिए लेकिन कौन से लोगे यह लोगे यह लोगे कौन सी लोगे छे में से देखो उसके लिए हम क्या यूज करेंगे फॉर्मुला उसके केस में करना क्या है आपको देखो सबसे पहले मुझे यह पताओ यहाँ पर S की वैल्यू बढ़ी है या L की वैल्यू बढ़ी है S की वैल्यू आई है 5 वैल्यू आई है यह लिए 5 वैल्यू आये आपकी 0 डैट मेंस यहां पर S बड़ाह है अगर S बड़ाहोगा यहां पर कौन सा केशह आपकर S अगर बढ़होगा यहां फिट अब क्यूंकि बढ़ा है यहां πर fip 2 है और कि और यहां पो आपyard यहां पटनी घ करूंगे यहां पर कितनी है कि शुर्थ करोगे यहां पे कितनी आगे वन आपको कौन से उठानी है, आपको left वाली लेनी है, left side लेनी मतले positive वाली सबसे पहले लेनी होती है, अगर suppose करो यहाँ पर 4 आ जाता, suppose यहाँ पर 4 आ जाता, तो आप positive से चलते, 1, 2, 3, 4, तो आप यहाँ 4 तक यह सारी values ले लेते, लेकिन आपका 1 आया है, तो आपको left side से ना, तो 1 value आपकी कौन से आती है, यहां पर 5 by 2, ठीके, तो आपके इसके value कितने आएगी? J की 5 by 2, तो आपके जो term symbol निकल के आता है, वो कौन सा आएगा यहाँ पर? जो आपके J की value आएगी वो कितने आएगी 5 by 2 ठीक है जब अगर आपको इसका term symbol निकानना है तो term symbol कैसे निकालोगे वही सेम चीज 2S plus 1 L और J ठीक है J की value कितने आगी 5 by 2 और L की value कितने है यहाँ पे L की value यहाँ पे कितने निकाले थी L की 0 जब L की value 0 आ जाए तो symbol कौन सा यूज करते हैं हम S तो यहाँ पे S आ गया L की value हमने निकाल ली 5 by 2 ठीक है और 2S plus 1 2S plus 1 यहाँ S की value कितने है 5 by 2 जब इसमें values for put करेंगे तो 2 into 5 by 2 plus 1 2 से 2 cancel तो यहाँ पे कितने आगे 6 तो यह आगे इसका term symbol full ठीक है 6s 5 by 2 तो यह आता है इसका at d5 का term symbol अब आप यह बोलोगे कि मैं हमने जे तो निकालना सीख लिया है तो एक value हमें चाहिए थी वो तो हमने निकालना सीख लिया है तो यह useful की क्या जूरुत है जूरुत पड़ेगी वह आपको समझ में आएगा इस वाली example से ठीक है तो हम आपको करवाती हूं आगे देखो अब हम सीखते हैं second example p1 d1 ठीक है तो देखो p1 d1 के लिए हम क्या करेंगे p का orbital लिखेंगे और यहां पर d का orbital लिखेंगे ठीक है अब p में कितने electron है 1 फिल कर दो d में कितने electron ना 1 फिल कर दो ठीक है यहां पर वही है आपको सबसे पहले s की value निकाननी है हाफ और हाफ कितना हो गया बाद हाना और l की लिए अगर आपको निकाननी है तो इसके लिए 0 प्लस 1 माइनस 1 इसके लिए 0 प्लस 1 माइनस सॉरी प्लस 1 प्लस 2 माइनस 1 माइनस 2 है ना यह चीज़ होती है तो इसके लिए देखो 1 को 1 से पंटिप्लिये करों तो 1 2 को 1 से करोंगे तो यहां पर 2 ठीक है तो कितना आगी यानि यह की वैली कितनी आती है आपकी 3 इतनी बाद क्लियर है अब आप यह देखो आपको फोर्मला यूज करना है अब यहां पर हम J possible निकालते हैं तो J possible निकालने के लिए हम क्या करते हैं हम चलते हैं L plus S से L minus S तक L की value कितनी है यहां पर 3 यहां पर 3 plus 1 से जाएंगे 3 minus 1 तक ठीक है 3 plus 1 4 और यहां पर कितना आता है 2 है ना यहां पर 4 3 यहां पर 2 क्योंकि हमें 4 से 2 तक जाना है तो हम 4 में माइनस करेंगे 1 3 पर 2 आ गया that means यहां पर कितनी values आई है 3 तो मैंने क्या बोला है J की value हमें सिर्फ एक ही चाहिए होती 3 तीन नहीं चाहिए होती तो यहां पर 3 तीन आगे तो हम एक निकानने के लिए हम क्या करेंगे formula एक का यूज करेंगे तो हमने formula यह भी निकालेगी यह वाले यूज होगा जब यहां पर प्रॉब्लम होगी अब इसमें क्या करेंगे अब इसमें यूज होगा आपका जे यूसफुल अब इसके जे अगर यह वाले केसिस अगर आपके आ जाते हैं तो इस केसिस में हम कौन सा यूज करते हैं जे यूसफुल मापको भी निकानना सिखाते हैं क्योंकि देखो यहां प ठीकते हैं जई इे यूज्गारणा ठीक है पॉसिबल मेंने लिकार्णा सिखा दिया आप लास्ट हमारा रहत जैयूस्फूल जये उसफूल केस्थ में आपको क्या करना होते है तो ध्यान से समझना पी टू का एप हाफ और हाफ यहाफ यहाँ पर कितनी आगे वन और female कितनी आगे मैं सिधां लिक रही है हुँ नोटल लिए ग एफ सब्सक्रें कितनी ही यहां पाइल्ट किवynnयी सब्सक्राइए तो 1 प्लस 1 से हम जाएंगे 1-1 तक तो 1 प्लस 1 2 1-1 0 तो 1 यह जी जागी 210 यहाँ पर 3-3 values आती है जे की लेकिन आपको एक यूज करनी है तो आप कौन सा यूज करोगा इसमें तो यहाँ पर मैंने देखो कुछ लिखा है अगर आपकी electronic configuration अगर आपकी electronic configuration less than half field है तो आप जो आपका जो Jाट आपको कौन सा यूज करना है lowest वाला ब्दा से समझना इस बातको अगर आपकी electronic configuration less than half field है तो आपका जो J की value कौन सा यूज करोगे lowest वाली ठीक है अगर आपकी है तो आप जो आप जो जाए कि वेल्यू आप फुद देखो आपके यहां पर जो आपके यहां जोगे कौन सी यूस ला थी प्रक्रफिस डाती है तो जाए है लेकिन आपर जाए वाली आप टीन आ ठीक है तो जेए की वेलओ आपको जो जेए यूस्फुल होगा वह क्या निकल के आएगा जीरो तो बहुत रेट्ट्रोनिक आपको सिखाया था कि टो एस प्लस वन यहां पर जो यूस्फुल आपका होता है यहां पर आपका आगे आगे हमारा जीरो ठीक है अब आपको अगर तो यहां पर 3 हो गया अब यहां पर L की वैली कितनी आई है वन तो वन के केस में हम क्या यूज करते हैं पी और जे की वैली यहां पर 0 ठीक है 3P0 तो आपके टर्म सिंबल इसका यह वला निकल के आता है समझ में आगी एक और आपको एक्जाम्पल करवा दें ताकि आपको मैं अच्छे समझा सकूं तो देखिए अब हम करवाती हूं F9 का केस F9 की केस में आपको क्या करना है सेम वही चीज है आपको वही ओर्बिटल लेने हैं इसमें तो आप यहां पे यहां पर वही ट्रेव करोगे 12345678 और 9 फिल करने के बाद आप यहां पर क्या निकालोगे सबसे पहले एस की वैली इसके लिए यहां पर कितनी होगी 0 क्योंकि यहां पर दो एलेक्ट्रों से हाफ और मैंसहाँ यहां पे 0 1,2,3,4,5 तो यहां पर आश़ की वलूइ आपके 5 x 2 ठिके अब आप निकालोगी L की वलूइ तो यहां किया होता आपका 0 हह पे प्लेस 1 यह पे प्लेस 2 here प्लेस 3 यहां पे माइनस 1 यहां पे प्लेस 2 यहां पे माइनस 3 यह जीज होती है आप आपकी जब आप यहां पर यहां पर यहां पर निकालते हो तो 3 into 2 कितना हो गया 6 plus 2 into 2 कितना हो गया 4 है ना 1 into 1 कितना हो गया 1 into 1 कितना हो गया आपका 1 plus 0 minus 1 minus 2 और minus 3 ठीक है यह होती है जो आप इसमें करते हो यहाँ पर इतना हो गया आपका one say one cancel हो गया ठीक है और यहाँ पर six or ten होगी यहीज six plus four ten और यहा पर माइनस two minus three कितना हो गया तो यहाँ पी कितनी आगे आपकी l की value 5 यहां कि वख्याइइ है five ठीक है स्के वाइब वाैट दोर लो कितनी आगी आगी आपकी इतनी जालिए अब यहां पर हम आप कर लेते हैं रहां कि अब यहां पुलक्य बिल्कुल एजे है एल कि इतनी जाल यहां पर 5 प्लस, S की वल्वी 5 by 2, जाओगे 5 से माइनस 5 by 2 तक, ठीक है, जब इसको solve करोगे, लस्यम लेके, तो यहाँ पे कितना आएगा आपका 15 by 2, और इसका आएगा आपका 5 by 2, ठीक है, आपको क्या करना है 15 by 2 से 5 by 2 तक जाना है, तो आप क्या करोगे, इसमें से 1 1 माइनस करते चलो होगे, तो इसकी value आगे 13 by 2, इसकी 11 by 2, 9 by 2 और 7 by 2, बस आपको क्या करना है 15 by 2 में से माइनस 1 करोगे 13 by 2, फिर माइनस करोगे 11 by 2, इस तरीके से आपको 5 by 2 तक जाना है, तो यहाँ पे इसकी values कितने निकल गयाते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यह 6 values निकल गया आगी, समझ में आग जादा है, अगर L की value जादा होती है, तो हम यह वाला formula यूज करते हैं, ठीक है, जे वैलिड के लिए, तो यहाँ पे 2s plus 1 यूज किया, 2 into 5 by 2, plus 1, यहाँ पे cancel, तो यहाँ पे 6, यहाँ पे 6, तो यह कितनी है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो 6 value यहाँ भी है, यहाँ पे 6 हाई है, बताए, J useful के लिए आप यह वाला apply करोगे, ठीक है, अब यहाँ पे देखो, electronic configuration more than half field है, यहाँ पे electronic configuration more than half field है, अगर more than half field है, तो आपका यह वाला case use होगा, कि अगर आपके electronic configuration more than half field होती है, तो आपकी जो J की value है, आप highest value यूज करोगे, तो आपकी highest value J की value कौनसी है, 15 by 2, ठ तो आप J की value कौनसी होगे, 15 by 2, ठीक है, यहाँ से मैं हटा रही हूँ यह, तो आपकी J की value आगे, 15 by 2, ठीक है, समझ में आगे, इसे किया है, मैंने, बस यहाँ पे जो आपका, इसका जो symbol निकल के आएगा, term symbol, वो कितना आएगा, 6H 5 by 2, यहाँ पे मैंने देखो, यह निक प्रकाने सिखा दिया, 5 by 2, बता दिया, सवरी 15 by 2, 15 by 2, ठीक है, 5 by 2, 15 by 2, ठीक है, यह चीज़ आएगी, यह निकाल के देखलें, कैसे आएगा, मैंने आपको सारा कुछ सिखाई दिया है, तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही है, जो मैंने आपको करवानता ही, होब आज की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे, मिलते हैं नेक्स क्लास में तब तक के लिए बाबाई,